आपका EXAM NEWS BY-JK में। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में NTPC के द्वारा जो official update जारी किया गया दोस्तों answer key से रिलेटेड, उसके बारे में आज आप लोग को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, आप लोग को इसमें सारी चीज़ बताई जाएगी कि कब से आप NTPC के answer key चेक कर सकते हैं, कब से आप उस पर ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं और सारा चीज़ कब आपका सीबीटी 2 का एग्जाम होना हो सकता है और कब cbt-1 का result आएगा, सारा कुछ जो है दोस्तों आप लोग को आज इस वीडियो में बताया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं official update को कि NTPC के द्वारा क्या official update जारी किया गया है और कब से जो है हम अपना answer key जारी कर, चेक कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हम सारे चीज़ों को। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो है NTPC के द्वारा जारी किया गया है सी एन वन दो हज़ार उन्नीस का जो हम लोग का एग्जाम हुआ था NTPC का, उसके तहत ही जारी किया गया। देख सकते हैं for requirement of various NTPC graduate and under graduate post first stage computer based test CBT 1 का जो है यहाँ पे viewing of question paper, response and keys and raising of objections if any question या ऑप्शन या कीज। अगर आप लोग को कोई भी क्वेश्चन या ऑप्शन में अगर आपको डाउट हो रहा है कि ये गलत है रेलवे की तरफ से, तो आप वहाँ पे ऑब्जेक्शन जो है रेज कर सकते हैं। तो ये कब से जो है आप लोग का दिया जाएगा, ये सारा कुछ आप लोग को देखिए यहाँ पे बताया गया है। मैं आप लोग को थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, the computer based test for NTPC post against C N one दो हज़ार उन्नीस वाज कंडक्टेड अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस से लेकर के इकतीस सात दो हज़ार इक्कीस तक जो है इन ऑर्डर में चला था। तो दोस्तों ये आप लोग को बता दिया गया है। Who appeared in the CBT 1 to view their question papers, response and answer keys, a link has been provided on the website of RRBs which will be active from 16/8/2021। तो दोस्तों आज है 14 तारीख, तो आज 14 तारीख है, कल 15 अगस्त है दोस्तों, आप लोग जानते हैं कल स्वतंत्रता दिवस है और उसके बाद 16 तारीख को आप लोग को जो है इसका लिंक प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिससे कि आप NTPC के answer key चेक कर सकते हैं। और देख सकते हैं 20 आवर्स लिखा है और ये जारी रहेगा कब तक दोस्तों, तो यह 16/8 से लेकर के 23/8 तक answer key आप 23:59 तक चेक कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, यानी कि 8 बजे शाम से लगभग आप लोग को ये answer key जारी कर दिया जाएगा और इसका लिंक आप लोग को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। और यह आप तेईस तारीख के 23 तारीख के 12 बजे कर सकते हैं, आप ग्यारह उनसठ तक आप लगभग ये जो है अपना देख सकते हैं। चलिए देखते हैं और क्या-क्या दिया गया है दोस्तों। आप यहाँ देख सकते हैं कि after viewing the details as above objections if any regarding the questions, options and answer key publishing can be raised by the candidates for which the time Scheduled fee and procedure is given below. तो देख सकते हैं आप जो दिया गया है आप लोग को कि, कि, कितना फी लगेगा ऑब्जेक्शन रेज का, वो जो है आप लोग को यहाँ पे नीचे दिया गया है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहले डेट देख लीजिए आप दोस्तों। डेट यहाँ पे viewing of the question paper response and answer key, तो ये आप 16/8 से देख सकते हैं और वो भी 8 बजे शाम से इसका लिंक आप लोग को दे दिया जाएगा। Raising of objections against the questions, options and keys and online fee payment कब तक कर सकते हैं दोस्तों, तो आप 18/8/2021 तक जो है आप 8 बजे तक, 16 को जारी किया जाएगा, 18 तारीख यानी 2 दिन का समय आप लोग को दिया गया है ऑब्जेक्शन रेज करने के लिए। तो आप आंसर की चेक कर लीजिएगा, उसके बाद आप अपना आंसर की को अच्छे से सारा जांच लीजिएगा दोस्तों। कहीं अगर आप लोग को कोई क्वेश्चन गलत लगे या कोई ऑप्शन गलत लगे तो आप जो है रेज कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं इन क्वेश्चन के अगेंस्ट में। साथ ही दोस्तों आप लोग को closing of the viewing of question paper, objection raising and payment window are 23/8/2021, यानी कि 23 तारीख तक यह आपका लास्ट डेट है जब तक आप आंसर की देख सकते हैं। इसके बाद आप आंसर की अपना नहीं देख सकते हैं। तो आंसर की जैसे ही आए दोस्तों आप अपना आंसर की देख लीजिएगा, क्योंकि 23 तारीख तक इसका लास्ट डेट रखा गया है। तो 16 को आप लोग को आंसर की प्रोवाइड करवा दिया जाएगा उसका लिंक 8 बजे, और यह 23 तारीख तक लिंक एक्टिव रहेगा। तो आप इसे जो है आसानी से देख सकते हैं। अब आप बात कर लेते हैं दोस्तों कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन लगे कि ये क्वेश्चन में हमें ऑब्जेक्शन रेज करना है, ये क्वेश्चन गलत है, तो उसके लिए क्या प्रोसेस है जो है देखिए आप लोग को दे दिया गया है। फी जो है the prescribed fee for raising objection is R S पचास। तो अगर आप एक क्वेश्चन पे रेज करते हैं ऑब्जेक्शन तो आप लोग को 50 रुपये देने होंगे उसके लिए। लिखा हुआ है दोस्तों plus applicable bank service charge per question in case the objection raised is turned to be correct, the fee paid against such valid objections shall be refunded to the candidate. The refund will be made to the account from where the candidate has made the online payment. तो दोस्तों अगर आप किसी भी क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन रेज करते हैं और अगर आप लोग का ऑब्जेक्शन जो है सही पाया जाता है, अगर आपका कहना सही पाया जाता है, तो आप लोग का जो ये फी है आप लोग को रिफंड कर दिया जाएगा। आप जिस कार्ड से या जिस थ्रू, जिस माध्यम से आप पेमेंट करेंगे उसी माध्यम से आप लोग को ये फी जो है रिटर्न कर दिया जाएगा अगर आप लोग का ऑब्जेक्शन सही पाया जाता है तो। और आप लोग को प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 50 रुपया देने होंगे, साथ में आप लोग को बैंक सर्विस चार्ज भी आप लोग को लगेगा, तो ये आप ध्यान रखिएगा। यहाँ लिखा हुआ है दोस्तों for payment using the debit card, ये सब आप यूज कर सकते हैं पेमेंट के लिए। और यहाँ पे लिखा हुआ है procedure for raising objections, the detailed procedure with necessary guidelines will be available in the link provide of the official website. तो ऑफिशियल वेबसाइट पे सारा लिंक जो है आप लोग को रेज किस तरीका से कर सकते हैं ये आप लोग को दे दिया गया है, तो वहाँ से आप जा करके देख सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों दिया हुआ है candidates are advise to raise if any will Well before the final date and time that is तेईस आठ उनसठ तक, यानी कि अगर आप लोग को कोई क्वेश्चन में लगता है कि गलती है तो आप तेईस तक, तेईस तारीख तक आप बारह बजे से पहले जो है उस क्वेश्चन पे रेज कर दे, उसके बाद आप जो है उस क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन नहीं लगा सकते। तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा। तो जैसे ही आपका आए आप चेक करके सारा कुछ देख लीजिएगा, तो जो भी आपको अगर डॉट लगे तो ऑब्जेक्शन आप कर सकते हैं। The decision of RRB on the objections raised shall be final and binding and no further correspondence shall be entertained from the candidates in the matter. तो दोस्तों जो है आप लोग को फाइनल ये answer key में एक बार ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं, क्योंकि जब आप लोग को फाइनल result दे दिया जाएगा तो उसके बाद आप लोग का कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं सुना जाएगा। तो result इसीलिए इसके पहले ऑब्जेक्शन लगाने का रेलवे जो है मौका देती है कि अगर आप लोग को लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत है तो आप उससे ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, और अगर आपको सही रहेगा तो नंबर वो आपको मिल जाएगा और जो फाइनल result जारी किया जाएगा उसमें जो है आप लोग का वो नंबर प्लस हो जाएगा। तो दोस्तों यही रेलवे की तरफ से अपडेट था। तो 16 तारीख से आप अपना answer key जारी कर, चेक कर सकते हैं। और दोस्तों आप सोच सकते हैं कि रेलवे कितना फास्ट प्रोसेस कर रहा है। फी रिफंडेड का अभी हाल ही में लिंक जारी किया था रेलवे ने, और जल्द ही आप लोग को शायद answer key जारी करने के बाद आप लोग को फी रिफंड जो है उसका प्रोसेस भी स्टार्ट कर दे और फिर आप लोग को रिफंड कर दिया जाएगा। उसके बाद जैसे ही इसका ये प्रोसेस कंप्लीट होता है उसके बाद कुछ दिनों के बाद ही इसका result 15 से 20 दिनों के बाद इसका result जारी कर दिया जाएगा। और उसके बाद जिन कैंडिडेट का cbt-1 में सिलेक्शन होता है दोस्तों वो cbt-2 का तैयारी जो है जरूर स्टार्ट कर दे और तुरंत स्टार्ट कर दे। cbt-1 में result का इंतजार नहीं करे। आप जैसे ही देखें कि मेरा नंबर अच्छा बन रहा है, नंबर 60 अगर प्लस आपके बन रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप लोग को नॉर्मलाइज करके आपका cbt-1 में जो है सिलेक्शन होना तय है। 55 भी अगर बन रहा है दोस्तों फिर भी आप लोग का जो है सिलेक्शन होने का चांस बनता है। इसीलिए अगर आप लोग को 55 क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ज़्यादा निगेटिव नहीं है, तो आप तुरंत cbt-2 की तैयारी करना शुरू कर दें, ताकि क्योंकि cbt-2 में जो है रेलवे आप लोग को ज़्यादा समय नहीं देने वाली है, इसीलिए cbt-2 की तैयारी जो है आप जल्द स्टार्ट कर दें। साथ ही में दोस्तों आप लोग को जैसे ही answer key इसका जारी होगा उसके 15 से 20 दिनों के बाद आप लोग का इसका result भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, तो जहां से आप देख पाएंगे कि आपका सिलेक्शन हुआ है नहीं। तो अगर आप लोग का अच्छे नंबर आ रहे हैं तो cbt-2 की तैयारी अवश्य स्टार्ट कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर जैसे ही कोई न्यू अपडेट आती है रेलवे की तरफ से या फिर जैसे ही answer key का लिंक प्रोवाइड करता है रेलवे, मैं आप लोग को फिर से आकर के एक वीडियो के माध्यम से आप लोग को जानकारी दे दूंगा। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कोई न्यू नोटिफिकेशन आती है तो मैं आप लोग को पहुंचा सकूं। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।